हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बैलेंसिंग ऑफ chemical equation के बारे में पढ़ेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जान लेते हैं कि ये बैलेंसिंग ऑफ chemical equation क्या है। सो, इसको जानने के लिए हमें इक्वेशन के बारे में ऑलरेडी पता है कि इक्वेशन क्या है। इक्वेशन का मतलब है कि यहाँ पे लेफ्ट साइड में एक रिएक्टेंट रहेगा और एरो दे के यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, प्रोडक्ट, यानी कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट को मिला के हम लोग बोलते हैं Chemical Equation. अभी बैलेंसिंग क्या होता है, किसको बैलेंस करेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग को ये जानना है कि बैलेंसिंग किसको करेंगे, बैलेंस किसको करना है। बैलेंस करना है कि नंबर ऑफ एटम्स को बैलेंस करना है। कहाँ पे? Number of atoms reactant side में जितना होगा उतना ही प्रोडक्ट साइड में होना पड़ेगा। इसी को हम लोग बोलेंगे बैलेंसिंग। ओके, सपोज यहाँ पे टेन, टेन एटम्स है, ओके, रिएक्टेंट साइड में, तो प्रोडक्ट में भी टेन एटम्स ही होना चाहिए। इसी को, इसी प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे बैलेंसिंग ऑफ Chemical Equation. अभी बैलेंसिंग ऑफ Chemical Equation का एक प्रोसेस है, ओके, एक सिंपलेस्ट सा प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे hit and trial method. Okay, इसको साइड में रखते हैं, हिट एंड ट्रायल मेथड, इस प्रोसेस का नाम है hit and trial method. Okay, इस मेथड को यूज़ करके हम लोग, आ, आज हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से बैलेंस किया जाता है। So hit and trial method का नाम सुन के ही आपको कुछ आइडिया हो गया होगा कि हिट एंड ट्रायल मेथड क्या होगा। हिट एंड ट्रायल मेथड का सिंपलेस्ट मीनिंग ये है कि सपोज हम लोग एक, आ, टारगेट पकड़ लेते हैं और यहाँ पे एक एम करने का चीज़ है, ठीक है, जहाँ पे target, centre of the target. तो यहाँ से कुछ, अ, पत्थर हम लोग यहाँ से फेंक रहे हैं, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे, यहाँ से फेंकेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल जाके यहाँ पे लगेगा, उसके बाद यहाँ पे बहुत कम सा यहाँ पे पत्थर जो है यहाँ पे लगेगा, यानी कि ये टारगेट हिट होगा, ठीक है। हम लोग को रैंडमली चूज़ करना है, इसका मतलब ये है कि हम लोग को रैंडमली यहाँ पे चूज़ करना है और ये जो पत्थर है, जो पत्थर जाके यहाँ पे हिट हो जाएगा उसी को हम लोग ले लेंगे। इसी मेथड का नाम है hit and trial method. So आइए एक एग्जाम्पल देके हम लोग, अ, जानते हैं कि हिट एंड ट्रायल मेथड क्या है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। सपोज एक एग्जाम्पल है Mg magnesium plus O two arrow MgO, okay, magnesium oxide हम लोग को मिलता है। सो, यहाँ पे हम लोग को क्या देखना होगा कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में नंबर ऑफ एटम कितना है। लेफ्ट हैंड साइड में मैग्नीशियम कितना है, वन, लेफ्ट हैंड साइड में ऑक्सीजन कितना है, टू। ओके, नाउ अभी लेफ्ट, राइट हैंड साइड में हम लोग को मैग्नीशियम देखना है। यहाँ पे मैग्नीशियम वन है जो यहाँ पे मैच हो गया। यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, यहाँ पे भी ऑक्सीजन वन है। ये ऑक्सीजन यहाँ पे डिफरेंट है, तो हमें क्या करना है, ऑक्सीजन को मैच कराना है। इसी को हम लोग बोलेंगे बैलेंसिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितना एटम्स है, लेफ्ट साइड में दो, तो राइट साइड में एक है। तो हर समय एक चीज़ याद रखिएगा कि हम लोग जब बैलेंस करेंगे, एक इंटीजर नंबर हम लोग प्लेस करेंगे ये कंपाउंड के सामने, ऑलवेज ये कंपाउंड के सामने यहाँ पे एक एलिमेंट है या फिर कंपाउंड के सामने ही प्लेस करना पड़ेगा। यहाँ पे नीचे या फिर ऊपर तो होता ही नहीं है, नीचे कभी टू या फिर थ्री ऐसा हम लोग प्लेस नहीं कर सकते, ये गलत है। ओके, सो ऑलवेज इस जगह पे हम लोग को प्लेस कर सकते हैं, ये सामने एकदम, ठीक है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे हम लोग प्लेस करते हैं नंबर को। So hit and trial method हम लोग ले लेते हैं कि सपोज यहाँ पे टू यूज़ करते हैं, टू अगर एम जी ओ के सामने टू यूज़ करते हैं तो नंबर हो गया ऑक्सीजन का टू और मैग्नीशियम का भी टू। ये ऑक्सीजन तो अब मैच हो गया, बट मैग्नीशियम अब मैच करना पड़ेगा। मैग्नीशियम को मैच करने के लिए लेफ्ट साइड में हम लोग टू यहाँ पे बिठा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया अल्टीमेट बैलेंस्ड इक्वेशन, ठीक है। ये बैलेंसिंग एक्चुअली प्रैक्टिसिंग के साथ बहुत इजी हो जाता है, आप लोग जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना इजी हो जाएगा, ठीक है। और एक एग्जाम्पल के साथ हम लोग देखते हैं। Suppose M G magnesium plus H C L hydrochloric acid form होता है M G C L two plus H two. Okay, so ये हमारा इक्वेशन रह गया। अभी इस इक्वेशन को किस तरीके से बैलेंस करेंगे आइए देखते हैं। यहाँ पे मैग्नीशियम कितना है, वन, राइट साइड में मैग्नीशियम वन, तो ये ऑलरेडी बैलेंस्ड है। हाइड्रोजन कितना है, वन, यहाँ पे क्लोरीन वन, यहाँ पे क्लोरीन है टू और यहाँ पे हाइड्रोजन भी है टू। तो अभी हाइड्रोजन और क्लोरीन को एक साथ बैलेंस करना है, तो किस तरीके से बैलेंस करेंगे, तो आइए देखते हैं। यहाँ पे क्लोरीन का है जो यहाँ पे टू है और यहाँ पे हाइड्रोजन का भी टू है। तो एक चीज़ हम लोग कर सकते हैं कि ये जो सामने है हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के सामने हम लोग टू बिठा सकते हैं। तो अगर टू बिठा देंगे, ये हाइड्रोजन बन गया टू, क्लोरीन बन गया टू, करेक्ट। तो ये हो गया एक बैलेंस्ड फॉर्म। बहुत इजी है बैलेंसिंग करना, ये हो गया बैलेंस्ड फॉर्म। तो हम लोग hit and trial randomly number या फिर इंटीजर चूज करके सामने बिठाएंगे। कई कई बार ऐसा भी होगा कि यहाँ पे टू बिठा दिया, अभी इसको चेंज भी करना पड़ सकता है। तो हम लोग इस डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके का एग्जाम्पल आते हैं। सो नेक्स्ट आप एग्जाम्पल के तरफ चलते हैं।
S O two sulphur dioxide plus O two, arrow देके S O three, right. So ये हो गया हमारा एक इक्वेशन। यहाँ पे सल्फर कितना है, सल्फर हो गया वन, ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन दो, यहाँ पे भी ऑक्सीजन दो, यानी कि as a whole, as a whole oxygen कितना हो गया four, two plus two four, okay. So इस साइड में सल्फर हो गया वन और ऑक्सीजन हो गया थ्री, यानी कि, अ, सल्फर तो ठीक है, ऑक्सीजन को हमने, अ, बैलेंस करना है। तो आइए किस तरीके से बैलेंस करते देखते हैं। सो, यहाँ पे क्या करेंगे कि अगर हम लोग सपोज, सपोज हम लोग यहाँ पे टू बिठाते हैं, तो अगर हम लोग यहाँ पे टू बिठाते हैं तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा रब कर लेते हैं, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना हो जाएगा, ऑक्सीजन हो जाएगा, अ, टू टू ज़ा फोर और यहाँ पे टू, यानी कि सिक्स, टोटल हो गया सिक्स ऑक्सीजन, ओके। और सल्फर हो गया, सल्फर हो गया टू, तो यहाँ पे ऑक्सीजन थ्री है, तो हमें सिक्स बनाने के लिए क्या करना होगा, हमें सिक्स बनाने के लिए यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि टू थ्री ज़ा सिक्स, अभी हो गया सिक्स और सल्फर हो गया टू। तो इस तरीके से हम लोग बैलेंस कर सकते हैं। तो यहाँ पे अल्टीमेट बैलेंस्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, यहाँ पे बैलेंस्ड फॉर्म हो जाएगा, यहाँ पे तो है S O two plus O two form S O three. तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं बैलेंस करने के लिए, यहाँ पे टू और यहाँ पे टू, तो ये आ गया balanced form, ultimate balanced form. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड यानी कि रिएक्टेंट साइड और राइट हैंड साइड यानी कि प्रोडक्ट साइड को हम लोग नंबर ऑफ एटम को इक्वल कर रहे हैं, इसी को हम लोग बोलेंगे बैलेंसिंग। सो नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ हम लोग देखते हैं। N two nitrogen gas plus hydrogen gas H two, तो क्या होता है एन एच थ्री। तो इसको किस तरीके से हम लोग बैलेंस करेंगे, यहाँ पे देखिए एन कितना है, एन हो गया टू, लेफ्ट साइड में टू है, राइट साइड में वन है, ओके। हाइड्रोजन कितना है, हाइड्रोजन है टू, लेफ्ट साइड में है थ्री, तो ऑब्वियसली इसको बैलेंस करना होगा अच्छी तरीके से। तो किस तरीके से बैलेंस कर सकते हैं, सपोज हम लोग यहाँ पे टू दे देते हैं इस साइड में, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये बैलेंस हो जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा टू, नाइट्रोजन बैलेंस हो गया। अभी हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप देखिए राइट हैंड साइड में हाइड्रोजन नंबर चेंज हो गया, टू थ्री ज़ा सिक्स, हाइड्रोजन बन गया सिक्स, तो यहाँ पे दो ही है, तो दो के साथ अगर हम लोग थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स। तो अल्टीमेटली यहाँ पे क्या बन गया, बैलेंस्ड हो गया दोनों इक्वेशन, दोनों साइड एक्चुअली।
ठीक है, बैलेंसिंग करना बहुत इजी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो नेक्स्ट और एक थोड़ा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। uh, आइए एक, एक, एक इक्वेशन लिखते हैं, सी टू एच सिक्स, इसका नाम है ethene, plus O two, correct. Arrow क्या बन जाएगा, C O two plus H two O. बहुत इंपॉर्टेंट सा एक एग्जाम्पल है। आ, यहाँ पे नंबर ऑफ एटम्स माइन्यूटली और केयरफुली हमें बिठाना पड़ेगा। लेफ्ट हैंड साइड में कितना है, सी हो गया टू, ओके, हाइड्रोजन कितना हो गया सिक्स, ऑक्सीजन कितना हो गया टू। राइट साइड में आइए देखते हैं, कार्बन कितना बन गया वन, ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन टोटल है यहाँ पे टू प्लस वन यानी कि थ्री, हाइड्रोजन है टू। तो ये है नंबर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई भी एलिमेंट यहाँ पे बैलेंस्ड नहीं है, तो हम लोग को धीरे धीरे यहाँ पे बैलेंस्ड करना पड़ेगा। तो किस तरीके से बैलेंस करेंगे आइए देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग यहाँ पे टू प्लेस करते हैं तो कार्बन बन गया फोर, ओके, टू टू ज़ा फोर, ओके। तो राइट साइड में हम लोग कार्बन को पहले बैलेंस करते हैं, यहाँ पे फोर देके, तो कार्बन फोर बैलेंस हो गया, यहाँ पे कार्बन फोर। तो कार्बन का अभी टेंशन नहीं है। अभी क्या है कि दूसरे दूसरे को हमें चेंज करना पड़ेगा। क्या कर सकते हैं आइए देखते हैं, इसको थोड़ा रब कर देते हैं। ओके, सो यहाँ पे क्या है कि कार्बन तो कार्बन यहाँ पे बैलेंस हो गया, हाइड्रोजन कितना हो गया, हाइड्रोजन हो गया सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ओके। और यहाँ पे ऑक्सीजन चेंज हो गया, ऑक्सीजन हो गया फोर टू ज़ा एट प्लस वन नाइन, ऑक्सीजन नाइन हो गया। तो अभी किस तरीके से करेंगे आइए देखते हैं। ऑक्सीजन का आ, यहाँ पे है टू और यहाँ पे है नाइन, ओके। तो किस तरीके से कर सकते हैं, ऑक्सीजन यहाँ पे अगर हम लोग लिखते हैं टू से, टू से अगर लिखते हैं तो फोर आ जाएगा, तो नाइन तो नहीं आएगा। तो इसको किस तरीके से करेंगे, तो एक ऑड मल्टीपल, ऑड नंबर से मल्टीपल करना होगा। तो सपोज़ यहाँ पे थ्री से सिक्स नहीं होगा, फोर से एट, फाइव से देख सकते हैं। फाइव से अगर यहाँ पे ट्राई करेंगे तो यहाँ पे टेन, टेन हो जाएगा। और राइट साइड में कितना हो जाएगा, ऑक्सीजन का नाइन है, फिर भी यहाँ पे बैलेंस इस तरीके से नहीं होगा। तो इसको किस तरीके से बैलेंस कर सकते हैं, यस, यानी कि इस साइड में भी कुछ हम लोग को देना पड़ेगा। तो वन टू थ्री फोर क्या दे सकते हैं यहाँ पे, हाइड्रोजन हो गया ट्वेल्व, तो इसको हाइड्रोजन को बैलेंस करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, यहाँ पे फाइव मीटर देते हैं। हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए हमें सिक्स लिखना पड़ेगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे हाइड्रोजन बैलेंस हो गया ट्वेल्व, यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेल्व मिल गया। तो ऑक्सीजन कितना अभी हो गया, ऑक्सीजन हो गया फोर टू ज़ा eight plus six, eight plus six fourteen, oxygen हो गया फोर्टीन। तो फोर्टीन के लिए हम लोग यहाँ पे सेवन बिठा सकते हैं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। तो ये अल्टीमेट बैलेंस्ड फॉर्म है। बहुत इंपॉर्टेंट सा इक्वेशन है, इसको बैलेंस करना समझ के बैलेंस करना पड़ता है। तो ये प्रैक्टिस के साथ बैलेंस हो जाएगा इजीली। इसको थोड़ा फ्रेश करके हम लोग लिखते हैं इस इक्वेशन को। पहले क्या था, C two H six plus O two, arrow क्या हो जाएगा, C O two plus H two O. Okay, तो इसको बैलेंस किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे टू लिखते हैं और यहाँ पे सेवन, सिमिलरली यहाँ पे फोर और यहाँ पे सिक्स। तो ये हो गया बैलेंस्ड फॉर्म। ओके।